Hello everyone, so welcome back to Vijay sir's Academy. तो गाइज आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आप सभी लोगों को पता है कि रिसेंटली जो न्यूज़ में निकल के आया है कि कोरोना वायरस का थर्ड वेव आ चुका है। तो जो काफ़ी बच्चे हैं HSC और एसएससी के, उन लोगों के दिमाग में फिर से ये बात आ चुकी है कि उनका एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन होने वाला है या फिर इंटरनल असेसमेंट के बेस पे उनका रिजल्ट आएगा। तो गाइज मैं आप लोगों को बता दूं, ये क्लियर स्टेटमेंट है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के तरफ से, शरद गोसावी जी की तरफ से। उन्होंने ये चीज़ क्लियर कर दिया है कि जो आपका एग्ज़ाम है वो किसी भी तरह से ऑनलाइन नहीं होगा, वो आपका ऑफलाइन होगा, रिटर्न एग्ज़ाम होगा, जिस तरह से आपका टाइम टेबल दिया है उस तरह से। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि लास्ट ईयर आपका टेंथ का एग्ज़ाम और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दोनों ही चीज़ों को इंटरनल असेसमेंट के बेस पे आप लोगों का रिज़ल्ट निकाला गया था। हर साल ये चीज़ कर पाना पॉसिबल नहीं है क्योंकि वो एक प्रॉपर रिज़ल्ट नहीं होता और इस तरह के रिजल्ट्स बार बार निकालना कहीं ना कहीं हमारे एजुकेशन सिस्टम को अफेक्ट करेंगे, हमारे कंट्री को अफेक्ट करेंगे, जिस वजह से ये स्ट्रिक्ट डिसीजन लिया गया है कि आपका जो HSC और SSC का एग्ज़ाम है वो कहीं ना कहीं ऑफलाइन होने वाला है। तो उस तरह की आपको स्टडी रखनी ज़रूरी हो जाती है। जैसे आप लोगों को टाइम टेबल ऑलरेडी मिल चुका है, क्योंकि जो टाइम टेबल आप लोगों को मिला हुआ है ऑलरेडी अब तक महाराष्ट्र गवर्नमेंट उसी डेट पे है, यानी किसी भी तरह का पोस्टपोन उसके अंदर देखने नहीं मिला है। फोर्टीन फेब से लेकर तीन मार्च तक ऑफलाइन जो आपका कॉलेज का इंटरनल एग्ज़ाम है वो चलने वाला है। चार मार्च से आपका एग्ज़ाम चालू हो जाएगा। वहीं पर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का भी कुछ उसी तरह से फिफ्टीन फेब से लेके चीज़ें आगे बढ़ेंगी, मार्च में उन लोगों का भी एग्ज़ाम हो जाएगा। तो ये जो टेंथ और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम के टाइम टेबल ऑलरेडी आपके पास है, जो आपका एग्ज़ाम है उसी बेसिस पे किया जाएगा, उसमें किसी भी तरह का चेंजेस नहीं किया जाएगा। मेन प्रॉब्लम आती है कि किस तरह से आपको स्टडी लेके चलनी है, क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस ने इस बार क्या किया हुआ है कि बहुत सारे कॉलेजेस ने एग्ज़ाम्स को आ, कहीं ना कहीं ऑनलाइन कर दिया है। जो उनका प्रीलिम एग्ज़ाम होता है वो बच्चों को क्वेश्चन पेपर सेंड कर दिए जाते हैं और क्वेश्चन पेपर पे लाइक उसके बाद उन लोगों को आंसर शीट रेडी करके with in a week submit करना होता है। तो कहीं ना कहीं आपको एग्ज़ाम का एनवायरनमेंट अब तक मिला हुआ नहीं है। तो मैं आप सभी लोगों से ये रिक्वेस्ट करूंगा, जितने भी टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चे हैं, जो भी आपका एग्जामिनेशन है उसे आप रिटर्न में प्रैक्टिस करते रहें, क्योंकि आपका एग्ज़ाम रिटर्न में ही होने वाला है, किसी भी तरह का ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा। तो जो भी आपके क्वेश्चन पेपर्स अभी तक आपको मिले हुए हैं, भले ही आपने किसी भी तरह से उस पेपर को लिखा हो, बट ट्राई कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर खुद से रिटर्न वे में सॉल्व कीजिए, ताकि आपको पता चले कि आप अगर पेपर लिखेंगे तो आपको किस तरह से उसे प्रेजेंट करना है, किस तरह से आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है। अपने प्रोफेसर्स को पेपर दिखाएं, उनसे चेक करवा के उनसे फीडबैक लें कि मेरा परफॉर्मेंस किस तरह के और म्यूजिक पेपर और अच्छी तरह से कैसे लिख सकते हैं। स्पेशली ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है मेरे चैनल के ऊपर, how to write a good HSC पेपर, उस पर आप जाके इस वीडियो को देख सकते हैं, मेरे चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और अगर आप लोगों को हैंड रिटन आंसर लिख के मुझसे पेपर चेक करवाना है, आपको फीडबैक चाहिए होगा, तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप लोगों को। आप अपने आंसर्स को लिख के उसके अंदर डाल सकते हैं। मैं आप सभी लोगों को हर एक बच्चे के आंसर पे फीडबैक दे दूंगा कि किस तरह से एक अच्छा पेपर लिखा जा सकता है जिससे एक अच्छा स्कोर आ जाएगा। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप अपना पढ़ाई कंटिन्यू रखिए और देखिए कि मार्च और अप्रैल में जो पेपर होने वाले हैं वो पेपर को आप काफ़ी अच्छे से दीजिए और अच्छा स्कोर कीजिए। ऑनलाइन एग्ज़ाम के चक्कर में या फिर उस तरह की थिंकिंग लेके मत चलिए, क्योंकि आगे जाके आपका लॉस होगा अगर आप इस तरह के थिंकिंग लेके चलेंगे। तो अभी के वीडियो में मैं यहीं तक रखूँगा। इसके आगे अगर कोई भी इस पर अपडेट आता है तो मैं आप सभी लोगों को अपने वीडियो के थ्रू लेके आऊँगा। तो अभी के वीडियो में बस यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, be safe and be at home.